कोन अपना नजर आता है, परिवार में कोई अपना नहीं रहा, साथ में कोई अपना नहीं रहा, रिष्टे नाते कोन अपने रह गए, जब जरूरत होती है, जब भी आप देखोगे, पास में आप अपने आप कोई पाऊगे, दूसरा कोई साथी नहीं मिलेगा, कहीं भी कि विशार से देख लो किसी भी एंगल से देख लो किसी तरीके से सोच लो कहीं तक विचार गुमालों कहीं पांच वर्स पीछे चल रहा कहीं आगे चल रहा है यह समय है ये समय गूमता रहता है चलता रहता है जिसने इसकी एहमियत नहीं की वो समय की एहमियत को नहीं समझ पाया और जो समय की एहमियत को नहीं समझ सकता वो पीछे छूट जाता है चाए कोई भी हो इस वर्मांड के अंदर चाए परकरती में कोई जीव हो छोटा हो बड़ा हो मान कुछ भी योनी हो उनमें सब में पिछड़ता चला जाता है या तो परकर्ति और परमात्मा का बैलेंस बना करके हम आगे बढ़ जाते हैं या हम उसमें पिछड़ करके बरबाद हो जाते हैं जीवन का जो सार है जीवन का जो उदेश्या है वो इस जो आपके अंदर ये रूपी हुई आत्मा है जिसको आप भरं के कारण परदे के कारण भूल के कारण कारण पिछड़ गए हो दूर हो गए हो इसे किसी कारण वस दूर चले गए हो अगर आप इसको सम्द पकड़ करके इसकी खोज का पर्यास करेंगे बहुत लोग आते हैं मेरे पास एक ने बोला मुझे महा बोलो क्या चाहिए आपको उन्होंने का जी परमात्मा की खोज में आई है मैंने कहा भई गलत जगे पर आ गए आप लोग तो उन्होंने कहा हमने सुना है कि आप परमात्मा की प्राप्ति करवा देते हो कुछ लोगों को कराई भी है मैंने कहा आप तो और भी गलत जगे आगए आप लोग उन्होंने कहा नहीं हम बिल्कुल सही दो वरस से आपके पीछे तलास कर रहे हैं और हमने पूरा सब कुछ जांच देख करके परख करके सब कुछ अनुभाव करके आपके एक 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 अटिविटी नोट करके तब हम आपके पास आए हैं मैंने का है इसलिए तो गलत जगे के उपर आगए खोए हुए तुम हो ढूंड रहे हो परमात्मा को परमात्मा कहीं खो नहीं गया है, वो तो आपके अंदर में ही वी राजमान है, वो कहीं गया ही नहीं, बठके हुए तो आप लोग हो, खोए हुए तो आप लोग हो, भूले हुए तो आप लोग हो, भरमित तो आप लोग हो, आपके अंदर कम्या हैं, आपकी चाहें बढ़ गई, आपको जो स पास्टरिय की बात है कि परमात्मा को ढूंड रहे हैं, अपने आप को खो दिया, आप समय को खोज लो, परमात्मा मिल जाएंगे, परमात्मा कोई आप से भिन नहीं है, परमात्मा कोई आप से दूर नहीं है, परमात्मा कोई आप से दूर रह भी नहीं सकते, क्योंकि जिस द आपके शरीर के अंदर से परमात्मा दूर हुए क्या बचेगा आपके पास खुछ भी नहीं परकरती का ये पांच तत्तो आठ अस्ट परकरती का शरीर यहीं पड़ा रह जाएगा एक मिनिट में बोल देंगे उठा लो इसको अरे दो गंटे भी घर नहीं रखते पूरी रात अगर घर रखना पड़ जाए एक रात सोचने लगते हैं आज की रात कैसे कटेगी सुबह कैसे होगी कैसे रिष्टेदार आएंगे कैसे फिर इसका अंतिम सस्कार होगा क्या करें तब तक कौन इसके पास बैठेगा जिसने सतर साल तक सब कुछ कमाया घर बनाया इंट पत् को दोखा दिया प्रमात्मा को दोखा दिया अपने आप को दोखा दिया परिवार को दोखा दिया चारों तरफ से समेटा जोर लगाया एकठा किया एक कतरा कतरा जोड करके वहां तक ले करके गए और उसी आदमी के लिए उस घर में एक रात के लिए भी जगह नहीं ये दिन पता है क्या होता है मैं तो ठक गया अरे वहां पिताजी चले गए ना इसलिए रात बर बैठे रहे और पास वाला क्या पता है क्या बोलता है अरे कोई नहीं मेरे वाले पिताजी गए थे तब मैं तो वहां रुका हुआ था रिष्टिजारों को बोल दिया था तुम समाल लेना, आज कल ये क्या चल रहा है जीवन में, क्या खेल हो गया है ये, क्या ये ग्यान है, क्या ये हमारी शिक्षाएं हैं, क्या ये हमारा धर्म है, क्या ये हमारे कर्म हैं, क्या ये जो हमारे पुरोजों ने संस्कार दिये थे वो हैं, क्या इसे जीवन मुक्ती हो जाएगी, क्या ये कल्यान का मारग है क्या ये ही खेल है जिसके लिए हम भाग रहे हैं क्या ये ही हमारी इच्छाएं हैं क्या इन्ही को लेकर हम जी रहे हैं आज हम उनके साथ कर रहे हैं कल हमारे साथ भी ये ही होगा आने वाली पीड़ी तो और तेज होती जाएगी और से पीट बढ़ती जाएगी, माया और काल का इतना परभाव चल रहा है संसार के अंदर, हर रोज कुछ न कुछ नया हो रहा है, हर रोज कुछ न कुछ अलग चल रहा है, खेल कुछ न कुछ चलता रहता है, जीवन बदलता रहता है, और इसी परकार से हम पीछे रह जाते ह पर करती भाग करके आगे निकल जाती है, साथ में क्या चलता है, अंतिम में गए क्या होता है, छोटी-छोटी चीजें भी निकाल ली जाती है, अरे देख लो कहीं कोई घड़ी साथ ने चली जाए, कोई सोने के वस्तु साथ ने चली जाए, अगर कोई डाल भी दे, कि अरे ज जाने दो इसको साथ वाले रिष्टेदार निकाल लेते हैं कि अरे हम नहीं जाने देंगे जवंतिम संशकार के लिए ले जाओगे जो जलाने वाले वो निकाल लेंगे अरे लकडियों तक मेहरा फेरी होती है क्या हालात हो गए हैं जीवन के कैसे जी पाओगे कैसे रह इसलिए मैं बोलता हूँ नाम के सहारे के बिना मन्जिल की पराप्ति नहीं होगी और जो भगती नहीं करेगा जो नाम नहीं रटेगा जो उसकी तरफ नहीं बड़ेगा क्या पराफ्त होगा, क्या पाया आप लोगने, सो साल तक जो कठा किया, एक जटके में सब कुछ खो दिया, और जहां उस मंजिल की और चड़ने का जब समय आया, तो कोई शाथ नहीं मिला, क्योंकि ना हमने परियास किया, ना भजन किया, ना ध्यान किया, ना भगती की, ना उस रास्ते का पता, ना मंजिल का पता, कहां भागोगे, कहां दोडोगे, फिर मरने के बाद भी बहुत लोगों का तो पीछा नहीं चूटता, वो भी ऐसे जब बटकती रहते हैं, क्योंकि ऐसी आत्माओं का कल्यान नहीं होता, ऐसी आत्माओं ऐसे ही छटपटाती रहती, उनको सजाएं होती रहती हैं और फिर वापीशा करके संसार में आ जाती हैं फिर बटकती रहती हैं तो इस संसार के अंदर जीवों की बहुत हालत खराब हो गई है और ये तो सुरवात है अभी तो ओर ज्यादा हालात कराब होगी क्योंकि नाम के विना उस टाकत का हैसास नहीं हो सकता। तो नाम कैसे प्राफ्त हो नाम के लिए गुरू किया हो सकता। गुरू सनसार में रहे नहीं क्योंकि गुरू तो आजकल वो हो गए हैंvernानार्ण waxividades ना स्थaulte legalise और यह पूरी होंगी यह कर लेंगे। आज के गुरू क्या हो गए हैं, किसी ने थोड़ा कर दिया, अरे तुम्हारा बहुत बड़ा एसान है, गुरू एसान मानने लगे, जो गुरू सिश्चे का एसान मानने लगे, तो समझ लो, पतन निश्चित हो गया.